जब हम अपनी काउंटिंग करते हैं तो लगभग 25 लाख के करीब उत्तर प्रदेश में हम कर्मचारी आते हैं, लेकिन सरकार कहीं भी हमारी बात को सुनने को तैयार नहीं होती। हम अपने रिटायरमेंट के बाद पेंशन को लेकर पिछले 18 साल से लड़ रहे हैं और अगर हमसे सरकार ये कह दे कि साहब हमारे पास एक्सपेंडिचर नहीं है, हमारे पास इसके लिए खर्चा नहीं है, तो कम से कम हमसे न झूठ बोले। एक बार लोकतंत्र में कहीं भी आप अपनी बात का विरोध करने का राइट रखते हैं।
उस मुद्दे पे भी जाइए तो नहीं बोलना चाहते हैं, न मंत्री बोलना चाहता है, न प्रमुख सचिव बोलना चाहता है, न विभागाध्यक्ष बोलना चाहता है।
इनके पचपन सांसदों ने हम ही लोगों को लिख के दिया था कि हम पुरानी पेंशन की मांग उठाएँगे संसद में।
देश में लोकसभा चुनाव चल रहे हैं, आधा चुनाव खत्म माना जा रहा है, दो सौ बयासी सीटों पर मतदान भी हो चुका है। मुद्दे जो शुरुआत में थे चुनाव होने से पूर्व, अब मुद्दे बदलते जा रहे हैं, रोज़ाना मुद्दे बदल रहे हैं। सेक्ट क्षेत्र की अगर माने तो क्षेत्रों के हिसाब से मुद्दे बदलते हैं, मंचों पर मुद्दे बदलते हैं, लेकिन क्या जो स्थानीय मुद्दे हैं और जिन मुद्दों से आम लोग परेशान हैं, उन मुद्दों को इन मंचों से उठाया जा रहा है या नहीं उठाया जा रहा है। आज हमारे साथ कर्मचारी हैं, कर्मचारी यूनियंस के पदाधिकारी हैं, उनसे बात कर लेते हैं कि उनके मुद्दे क्या बड़े-बड़े मंचों में बड़े-बड़े नेताओं के मुंह से निकलते हैं, क्या वो मुद्दे हैं भी या उनका जिक्र ही नहीं हो रहा है। क्या नाम है भाई साहब का?
शिवरन सिंह यादव, महामंत्री, राज्य कर्मचारी संयुक्त परिषद, उत्तर प्रदेश।
ये बताइए कि आप लोगों के मुद्दों के बारे में क्या नेता चर्चा कर रहे हैं, उनका कंसर्न है या जो मुद्दे संविधान बचाने की बात की जा रही है, लोकतंत्र बचाने की बात की जा रही है, आरक्षण को ख़त्म करने की बात की जा रही है, मुसलमानों को आरक्षण देने की बात की जा रही है, S C S T O B C का आरक्षण काटने की बात की जा रही है, तमाम ऐसे मुद्दे आजकल आप देखते होंगे अखबारों में, टीवी चैनल्स में देखते होंगे। इन मुद्दों से आपका कितना सरोकार है और क्या आपके मुद्दे इनके बीच में गौड़ हो चुके हैं?
देखिए, ओवरऑल पर्सपेक्टिव अगर देखा जाए तो ये इतने गौर तो नहीं है, लेकिन सच्चाई ये है कि हम अगर कर्मचारियों के नाते जब हम अपनी काउंटिंग करते हैं तो लगभग 25 लाख के करीब उत्तर प्रदेश में हम कर्मचारी आते हैं और अगर पेंशनर और कर्मचारी मिला लेते हैं, अगर हम इनके अपने जो आश्रित हैं इनको जोड़ देते हैं तो एक करोड़ से ऊपर जा रहे हैं। लेकिन सरकार कहीं भी हमारी बात को सुनने को तैयार नहीं होती। हमारी बात से मतलब ये कि अगर हम अपनी सेवा संबंधी मामलों की बात करते हैं, अपने ग्रीवांसेस के संबंध में बात करते हैं, हमारी जो सरकार ने रूल बना रखे हैं उन रूल के क्रियान्वयन जब नहीं होता है तो हम अगर अपनी कहीं बात करते हैं तो उसके लिए हमको कोई जनप्रतिनिधि मिलता नहीं है। आज जो समस्या है हमारे सामने कर्मचारी के नाते, हम अपने रिटायरमेंट के बाद पेंशन को लेकर पिछले 18 साल से लड़ रहे हैं। इन्हीं जो हमारे लोकसभा में लड़ने जा रहे हैं हमारे राजनाथ सिंह जो माननीय हमारे बहुत अच्छे भी हैं, हमारे मुख्यमंत्री रहे हैं, हमारे शिक्षा मंत्री रहे हैं और देश के बड़े बड़े रहे हैं, बहुत अच्छे हैं। इन्होंने जब 2014 का चुनाव आया था तो इन्होंने कहा था कि मैं माननीय मोदी जी से पूछ कर बताऊंगा कि इसमें हम पुरानी पेंशन बहाली के विषय में क्या कर सकते हैं। हम लोगों को इन्होंने आश्वासन दिया था, बाद में उन्होंने पूछ के बताया और ये कहा कि उन्होंने कहा कि अगर हमारी सरकार बनती है तो हम इस पर पुनर्विचार करेंगे।
जब सरकार बन गई और हम लोगों ने इनसे मिलने की कोशिश की और मिले दो बार नहीं, फर्स्ट बार की जो हमारी बात हुई 2014 में, तो इन्होंने कहा कि योगी जी, मोदी जी ने कहा है, लेकिन उस संबंध में थोड़ा सा अभी हमें टाइम लगेगा, और मुस्करा के उस बात को टाल दिया।
दो बार बन गई,
तब से आज तक अगर हम लोग मिलने की बात करते हैं तो इसमें कुछ कहने की स्थिति में अब पता नहीं क्या मामला है, अब हम ये तो नहीं कहेंगे कि उनके बस का है कि नहीं है, लेकिन अब सरकारी मामला ये है कि हम लोगों चूँकि सरकारी कर्मचारी, रुपया कहाँ से आ रहा है और कहाँ खर्चा हो रहा है, रुपए का जो पैसा है, एक रुपए का जो सवा हिस्सा है वो कहाँ से आ रहा है जनरेट होकर और उसको कहाँ खर्चा किया जा रहा है, ये हमसे बेटर कोई नहीं जान सकता।
सरकार की मजबूरी है,
और अगर हमसे सरकार ये कह दे कि साहब हमारे पास एक्सपेंडिचर नहीं है, हमारे पास इसके लिए खर्चा नहीं है, तो कम से कम हमसे न झूठ बोले। एक बार। दूसरा बिंदु एक ये है कि हम जनप्रतिनिधि चुनते हैं, हम और हमारे परिवारीजन। ये बात सही है कि जो ओवरऑल सरोकार के मुद्दे हैं, उन सरोकार के मुद्दों को हम हम भी प्रभावित होते हैं, लेकिन जिस मामले में इस विधानसभा, उत्तर प्रदेश विधानसभा रूल बनाती है, भारत सरकार रूल बनाती है, उसका क्रियान्वयन के लिए कि अधिकारी हमारा शोषण न करने, अधिकारी का मतलब हमारा जो सुपरविजन अथॉरिटी है वो हमारा शोषण न करने, इसके लिए रूल विधिवत बना हुआ है, उस रूल की कंप्लाइंस के लिए हमको कोई प्लेटफॉर्म नहीं मिलता है। यद्यप इसके लिए प्रमुख सचिव हैं, मुख्य सचिव हैं और ये बैठक करने की भी बात करते हैं, लेकिन वो मुद्दे की बात कभी नहीं आती और हमारी बात, हमारी बात हमारे मुद्दे की बात नहीं होती।
आपके आपके मुद्दे की बात नहीं होती कोई
और उस मुद्दे की बात पर अगर हम करने की कोशिश करते हैं, घेरने की कोशिश करते हैं, तो हम सरकार के विरोधी हो जाते हैं और फिर हमारे खिलाफ वो कार्रवाइयाँ जो एस्मा लगातार लगता रहता है, दूसरी और चीज़ें होती हैं। आप लोकतंत्र में सबसे बड़ी बात, आज ये प्लेटफार्म है आपके सामने, तो मैं ये बताना बताना चाहूँ, लोकतंत्र में कहीं भी आप अपनी बात का विरोध करने का राइट रखते हैं। और
कर्मचारियों के मुद्दे बहुत हैं, लेकिन एक भी मुद्दों पे कर्मचारी से न शासन बात करना चाहता है, न इनके मंत्री बात करना चाहते हैं। कोई भी ऐसा प्लेटफार्म नहीं है जहाँ पे हम लोग अपनी समस्याओं को ले जा करके उनसे वार्ता करें, उसमें कुछ निस्तारण होगा कुछ नहीं होगा ये तो अलग बात है, लेकिन वार्ता करने का मौका ही नहीं मिलता है। इवन कि डिपार्ट डिपार्टमेंट के विभागाध्यक्ष भी नहीं बात करना चाहते हैं, कोई गंभीर मुद्दा होता है, जबकि भ्रष्टाचार बहुत है, उस उस मुद्दे पे भी जाइए तो नहीं बोलना चाहते हैं, न मंत्री बोलना चाहता है, न प्रमुख सचिव बोलना चाहता है, न विभागाध्यक्ष बोलना चाहता है।
ना, तो आपसे बात की जाती है और विभाग में जो भ्रष्टाचार है भाई साहब, जो विभाग में भ्रष्टाचार होता है उस पर कोई बात नहीं करता और आप लोगों की बात भी नहीं सुनी जाती। आप क्या फील करते हैं?
निश्चित रूप से स्थितियाँ कमोबेश ऐसी ही हैं। जो हमारा बेसिक मुद्दा है, जैसे पुरानी पेंशन का मुद्दा, वो सामाजिक सरोकार रखता है। ऐसा नहीं कि वो हम ही से जुड़ा हुआ है, हमारे परिवार से जुड़ा हुआ है। आज की डेट में 25 लाख हमारे उत्तर प्रदेश में है। अगर हम पूरे भारतवर्ष की बात करें तो बहुत लंबी संख्या हमारे <clears throat> जैसे हम डिप्लोमा इंजीनियर से आते हैं तो चार लाख डिप्लोमा इंजीनियर पूरे भारतवर्ष में हैं, पेंशनर्स हैं हमारे, तो पेंशन ही ख़त्म कर दी गई। आज कर्मचारी 60 साल की सेवा करके साठ
ये मुद्दा तो कहीं लोकसभा में सुनाई नहीं दे रहा, कहीं ओपीएस जो आप लोग कह रहे हैं पुरानी पेंशन या पेंशन का मुद्दा, ये तो अभी तक हम हमें नहीं लगता किसी सरकार ने या किसी भी जनप्रतिनिधि ने, किसी भी नेता ने, चाहे इंडिया गठबंधन का हो चाहे इंडिया का, वो तो सुनाई नहीं दे रहा है और आप लोग कह रहे हैं ये मुद्दा है।
ये बहुत बड़ा मुद्दा है, वो पूरे देश का मुद्दा है और ये प्रभावित करेगा स्वाभाविक रूप से, चूँकि पूरा देश इससे प्रभावित हो रहा है।
आज साठ साल की सेवा पे हमारा कर्मचारी कई रिटायर हुए और आप विश्वास नहीं करेंगे, गरीबी की रेखा के नीचे का कार्ड बना करके जीवन यापन हो रहा है। मतलब सात सौ रुपये पेंशन मिल रही है।
सरकार तो कह रही कि 25 करोड़ गरीबों, गरीबी रेखा से ऊपर ले आए लोगों को, आप लोगों को विश्वास होता है?
अब सरकार कर रही है, ला भी रही है, लेकिन कर्मचारी गरीबी रेखा के नीचे जा रहा है। मैं तो उदाहरण बता रहा हूँ ना कि हो सकता है वो ला रहे हो किसी को, लेकिन हमारी जो स्थिति है कि हमारे अधीन काम करने वाला आदमी सात सौ पंद्रह रुपये पेंशन पा रहा है। मैं खुद उदाहरण हूँ, मेरे साथ काम किया, साठ साल पे रिटायर हुआ, सात सौ पंद्रह रुपये उसको पेंशन मिल रही है और वो सात सौ पंद्रह रुपये में पूरा परिवार चला रहा है। डीए नहीं मिलता, कोई महंगाई भत्ता नहीं। अगर वो सौ साल तक जिंदा रहेगा तो उसे सात सौ पंद्रह ही मिलेगा। मतलब आज से चालीस साल बाद सात सौ पंद्रह रुपये में एक दिन की सब्जी नहीं मिलेगी, तो वो सर्वाइव ही नहीं कर पाएगा, मतलब वो सौ साल तक जिंदा ही नहीं रह पाएगा। ये स्थिति हो गई है।
तो सवाल, सवाल ये है कि सर्वाइवल कैसे होगा? जब सात सौ पंद्रह रुपये पेंशन मिलेगी तो सवाल, आ, इस सवाल को कौन उठाएगा? आप लोग उठाएंगे, नेता उठाएंगे? नेता उठा रहे हैं क्या आप लोगों के मुद्दे?
पेंशन इससे ज़्यादा है।
निश्चित रूप से नेताओं का जब स्वार्थ होता है, जैसा कि अभी चर्चा हुई 2014 में जब बीजेपी विरोध में थी, सत्ता पक्ष में नहीं थी, तो इनके 55 सांसदों ने हम ही लोगों को लिख के दिया था कि हम पुरानी पेंशन की मांग उठाएंगे संसद में। इन्होंने लिखित दिया हमें और उनमें से दो चार ने संसद में उठाया भी, लेकिन आज स्थिति है कि आज किसी की हिम्मत नहीं होती कि वो पुरानी पेंशन का मुद्दा उठाए। मैं दिवाकर राय, हमारे डिप्लोमा इंजीनियर्स के जो रिटायर्ड साथी हैं, उनका मैं अध्यक्ष हूँ, और हम लोग यही चाहते हैं कि हमको जो मिल रहा है वो हमारी आने वाली पीढ़ी को ज़रूर मिले, क्योंकि जैसा ये सामाजिक सरोकार का ये मुद्दा है, हमें पेंशन नहीं मिलेगी तो हमारा बेटा, हमारा बहू हमारा साथ नहीं देंगे। इसी प्रकार जैसा सुनने में आ रहा है, बहुत चिंता है, ये वेतन आयोग ख़त्म कर रहे हैं कि सातवें वेतन आयोग के बाद अब अष्टम वेतन आयोग नहीं आएगा।
बड़ी चिंता है आपकी।
क्यों? कर्मचारियों का दोष क्या है? मोदी जी गारंटी देते हैं, सबको गारंटी देते हैं, लेकिन जो कर्मचारी 30 से 40 साल नौकरी करता है, सरकार की सेवा करता है, क्या वो गारंटी का हकदार नहीं है? निश्चित रूप से हमें भी गारंटी चाहिए, चाहे हमारे स्वास्थ्य संबंधी बातें हों या हमारे पेंशन की बात हो, या हम आज यदि आप देखेंगे, सर्वे करा लीजिए, पूरे प्रदेश में सभी विभागों में कार्यरत जो स्वीकृत संख्या है उसके आधे लोग ही काम कर रहे हैं।
वो तो, वो तो कम है। अच्छा ये बताइए कि इस गारंटी आपको चाहिए, कोई गारंटी नेता, नेता देने आया या बात करी आप लोगों से? चुनाव चल रहे हैं, अब तो, अ, सेंट्रल यूपी में भी चुनाव आ गया है, बीस तारीख को लखनऊ में भी होना है। कहीं कोई नेता आप लोगों के पास आया या बात करने के लिए जनप्रतिनिधि आया कि भाई ठीक है, हम आपकी मांग इतने समय से चल रही है तो इन मांगों पर विचार करने जा रहे हैं, या हमारी सरकार बनती है तो हम इस पर बात करेंगे?
सबसे पहले बताऊँ, मैं श्रवण कुमार यादव, वरिष्ठ उपाध्यक्ष डिप्लोमा इंजीनियर संघ लोक निर्माण विभाग का हूँ। रही बात, अभी तक ऐसा कोई प्रतिनिधित्व बात करने नहीं आया।
ये फैक्ट है, लेकिन ये भी फैक्ट है कि जिन छोटी छोटी चीज़ों के लिए हम लोग काफ़ी लड़ाई करके, आंदोलन करके, जो इन्होंने खुद तय कर रखा है कि आपकी सेवा नहीं मिले ये मिलेगा, उसको नहीं देते, हम लड़ाई करते हैं, आंदोलन करते हैं, वो हमको दिया जाता है। और इस बार तो कोरोना काल में बहाना बना के हमारे कई भत्ते उन्होंने काट लिया, अवसर का लाभ उठाया और अभी कुछ लोग दे दिया, हम लोग तो चार सौ भत्ता एक अलग से दे रखा तो वो भी बंद कर दिया। तो उस समय तो बंद कर दिया इन्होंने, लेकिन बाद में उसको दोबारा लागू करने के लिए उसको कहा था कोरोना काल में हमने बंद कर दिया, या ग्रेड पे की बात थी या पेंशन की बात थी, किसी मुद्दे के लिए लीजिए, जो सबसे बड़ी हमारे हम लोग की समस्या है, जनप्रतिनिधि तो हम लोगों से कोई बात करते नहीं है। दूसरी बात जो बीच में जैसे हमारे महामंत्री जी ने अभी बोला,
आप लोग तो सरकारी कर्मचारी हैं, अपनी बात जनप्रतिनिधियों तक या अधिकारियों तक नहीं पहुंचा पाते।
चलिए हमारी सेवा नियमावली हमारे बीच में आ जाती है, जाहिर सी बात है कि हम ऐसी नियमावली से बंधे हुए हैं कि हम अपनी बात सीधे किसी राजनेता से जाकर तो नहीं बात कर सकते, हम तो अपने अधिकारी से बात करेंगे। दुर्भाग्य हमारा एक हमारे जो बीच में जो जनप्रतिनिधि की और हमारे बीच जो कड़ी है, अगर वही ना साथ साथ दे तो हम क्या कर सकते हैं। हम वहाँ तक लड़ते हैं, हमारी बात दब जाती है।
कैसे काम होगा, कैसे आप लोगों का काम चलेगा और कैसे आप लोगों की सुनवाई होगी, जो आपके मुद्दे हैं उनका सोल्यूशन कैसे मिलेगा?
मैं राजर्षि त्रिपाठी, <clears throat> मंडल अध्यक्ष उत्तर प्रदेश डिप्लोमा इंजीनियर महासंघ लखनऊ। देखिए कितनी हास्यास्पद बात है। अभी आपने कहा कर्मचारी इस मुद्दों से कैसे जुड़ा हुआ है कि पूरे देश के अंदर जो चुनाव करा रहा है, जो चुनाव कार्मिक है, वो इस देश का कर्मचारी है और उसकी सबसे बड़ी जो मांग है पूरे देश के अंदर पुरानी पेंशन, उस पर बात नहीं हो रही है लगातार। हालांकि एनपीएस की लगातार ये सरकार हमको खूबियां गिना रही है, लेकिन ओल्ड पेंशन स्कीम पे कोई बात नहीं हो रही है और कर्मचारी इसमें पूरी तरह से जागरूक है। आपने देखा होगा मुद्दों से हम ऐसे जुड़े हैं कि पिछले विधानसभा चुनाव में आपने देखा होगा कितने परसेंट बैलेट बढ़े थे, बैलेट के वोटिंग बढ़ी थी। आज भी हमारे हम लोग अब जब ट्रेनिंग करने जा रहे हैं तो सबसे पहले ट्रेनिंग करने के बाद सबसे पहला काम हम लोग बैलेट से अपना वोट डाल रहे हैं। उसी वोट में ही हमारा सोल्यूशन छिपा हुआ, हमारे मुद्दों का सोल्यूशन छिपा हुआ। एक बात मैं ज़रूर कहता हूँ, अभी दो हज़ार चौदह से ये सरकार है, मुझे लगता है आगे भी प्रदेश कुछ ऐसा दिख रहा है। मैं कहता हूँ कि सही वक्त हम बढ़ जाते हैं जाति धर्म के नारों में, सच की चीख दफन होती है सत्ता के दीवारों में, और खेल सियासत चलता आया, आगे यही चलेगा भी। झूठे वादों संग पार हुए हम फंसे रहे मझधारों में। यही स्थिति है कर्मचारी।
बढ़िया, क्या बात कही है। बताइए, ये जो मुद्दे आप लोगों के हैं, उन मुद्दों की गूंज कहीं सुनाई पड़ रही है आपको? जो बड़े बड़े मंचों से रोज़ रोज़ाना कुछ ना कुछ बातें की जाती हैं, बड़ी बड़ी टीवी डिबेट्स होती हैं, अखबारों की सुर्खियां बनती हैं, उनमें आप लोगों की जो मांगे हैं पिछले पाँच साल दस साल से, वो कहीं दिख रही हैं? कहीं पर आपको दिख, दिखाई पड़ता है?
मैं दिवाकर गौतम, महासचिव सेतु निगम डिप्लोमा इंजीनियर संघ। ये जो आप डिबेट देखते हैं टीवी में ना, इनके आपसी मुद्दे हैं, पक्ष और विपक्ष इनके ही मुद्दे हैं, बाकी उसमें न जनता का मुद्दा है। इन्हीं को आपस में लग रहा है कि लोकतंत्र खतरे में है, संविधान खतरे में है। लेकिन निश्चित रूप से मैं आपको बताऊं कि जो हमारी पुरानी पेंशन की मांग है, आप दूसरे शब्दों में कह लिए तो नई पेंशन दम तोड़ता बुढ़ापा है ना। मतलब आपको सरकार को संसद में मतलब कह नहीं पा रहे हैं, अगर आपको नई पेंशन इतनी अच्छी है तो आप भी अपने ऊपर लागू कर लीजिए, हम मान जाएंगे इस बात को जो है, है ना।
कितना सहमत है भाई साहब आप?
मैं <clears throat> प्रकाशन प्रांत महामंत्री डिप्लोमा इंजीनियर संघ लोक निर्माण विभाग। मैं इनकी बात से हंड्रेड परसेंट सहमत हूँ, क्योंकि कर्मचारी अपनी बात रखने के लिए कहीं भी जाए उसकी कहीं सुनवाई नहीं हो रही है। एनपीएस की जो 18 साल से मांग चल रही है उस पर कोई सॉल्यूशन नहीं है। अभी बताया कि 55 सांसदों ने लिख करके दिया, उसका भी कोई महत्व नहीं है, क्योंकि अगर
जो वादे किए थे आप लोगों से वो भी
वो भी पूरे नहीं हुए हैं। और पेंशन क्यों ज़रूरी है? क्योंकि वो हमारे बुढ़ापे की लाठी है। अगर बुढ़ापे की लाठी हमारी छीन ली इन्होंने तो बताइए बुढ़ापा कैसे कटेगा।
ये तमाम संघों, कर्मचारी संघ के जो लोग हैं, पदाधिकारी हैं, उन सब की एक राय, एक बात समझ में आती है कि पेंशन जो पुरानी पुरानी जो पेंशन है उसकी बहाली को लेकर के बहुत विरोध प्रदर्शन किए गए, इन इसको मुद्दा बनाया गया। लोकसभा चुनाव के जब बात कर रहे हैं, आधा चुनाव खत्म हो चुका है, उस बीच में पेंशन बहाली का मुद्दा कर्मचारियों के बीच बुलंद है, लेकिन अभी तक ये मुद्दा गूंजा हुआ नहीं दिखता है उन नेताओं के मंचों से जो बड़े-बड़े बातें कर रहे हैं, संविधान को बचाने की बात कर रहे हैं, लोकतंत्र को बचाने की बात कर रहे हैं, आरक्षण को मिटाने या बचाने की बात कर रहे हैं, हिंदू मुसलमान की बात हो रही है, लेकिन जो कर्मचारी संघ हैं, तमाम कर्मचारी संघ के पदाधिकारियों के साथ बात करने के बाद निष्कर्ष ये निकलता है कि इन सभी को सरकार के उन वादों का इंतज़ार है। पुरानी पेंशन बहाली का जो वादा किया गया था उसको, उसके पूरे होने का अभी भी इंतज़ार है और ये इनके लिए सबसे बड़ा मुद्दा है। लखनऊ से कैमरामैन रजनीश तिवारी के साथ रतीश त्रिवेदी।
उत्तर प्रदेश की हर खबर से अपडेट रहने के लिए श्रेष्ठ यूपी को करें सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाएँ और देखते रहें श्रेष्ठ यूपी।